जय माता दी, राधे राधे। आज इस वीडियो में जानेंगे सोलह श्रृंगार की सामग्री या जितनी आपसे संभव हो सके आपने माता रानी को अर्पित की है तो आपको क्या करना है। अष्टमी या नवमी का दिन आ गया है, ऐसे में कई लोग अष्टमी के दिन ही इन चीज़ों जो नवरात्रि में सुहाग की सामग्री है उसे दान कर देते हैं, या कई लोग अष्टमी के बाद नवमी के दिन इसे दान करते हैं या दसवीं के दिन का अलग अलग रिवाज है। ऐसे में सबसे पहले आपने सिंदूर का क्या करना है, सिंदूर जो है वह अपने माथे में लगाइए। अपने परिवार के जो सदस्य हैं वो सुहागिन है महिलाएं तो उनके माथे पर लगाइए, माता रानी का प्रसाद है, और अपने सिंदूरदानी में इसे भर लीजिए। सुहाग की सामग्री अपने पास ही रखिएगा, यह बात ध्यान रखिए। इसके बाद आप चाहें तो इसमें से थोड़ा सा अपने लिए रख सकते हैं, थोड़ा सा जो ब्राह्मण पत्नी है उनको दान में दे सकते हैं। इसके बाद चूड़ियाँ हैं जो वह भी थोड़ा बहुत अपने हाथ में अवश्य पहनाइएगा। सुहाग की सामग्री जितना हो सके बांटी जाए तो बेहद उत्तम है। अपने लिए रखिएगा, थोड़ा बहुत ब्राह्मण की पत्नी को दान में दे दीजिएगा। इसके बाद जो छोटी मोटी सामग्री है, जैसे छोटा सा काजल हो गया और जो बिंदी हो गई, रबड़ हो गया, वह कन्याएं आएंगी तो उनको भी लगा दीजिएगा। सुहाग की सामग्रियों में जितना हो सके अपने पास माता रानी का जो प्रसाद है वह कुछ ना कुछ उसका अंश अवश्य रखिएगा। बिंदियाँ, चूड़ियाँ, जो भी सामग्री है खुद के पास, ये नहीं कि सारा पकड़ा और ब्राह्मण को दान दे दिया, यह सही नहीं माना जाता। इसके स्थान पर आप अपने पास थोड़ा सा रखिएगा, परिवार के जो सदस्य हैं उनको थोड़ा थोड़ा सा बांटिएगा, वो भी बेहद खुश होंगे माता रानी के प्रसाद के रूप में। बिछिया जो आपने अर्पित की है उसमें से एक जोड़ी अपने पास रखिए, एक जोड़ी ब्राह्मण पत्नी को या अपने घर की जो सास है, सुहागिन है, उन्हें दे सकते हैं तो बेहद उत्तम है। ननद है तो सबसे बड़ा दान उन्हें दे सकते हैं, ब्राह्मण पत्नी है तो उन्हें दे सकते हैं, ये साथ ही मंदिर की पुजारन हो उन्हें दे सकते हैं। परंतु ध्यान रखिए सो भी सामग्री है अपने पास पहले रखिएगा, बीच में बाद में दो औरों को दान में दे दीजिएगा। कन्याएं आएंगी उन्हें पहना दे सकते हैं, अपनी अपनी इच्छा है, कोई किसी तरह से करता है, कोई किसी तरह से, परंतु आपने जो सामग्री है उसमें से अवश्य खुद के पास रखनी है। जिसे भी आप दान देंगे उसमें पैसे अवश्य रखिएगा। जो आपने सामग्री उसमें से ली है सोलह श्रृंगार की, वह पूर्ण हो सके यह माना जाता है। क्षतिपूर्ति जो होती है वह दक्षिणा कर देती है। साथ ही सुहाग जो है वह बांटने से बढ़ता है और ऐसे हाथों में जाना चाहिए जहाँ से कि उसका यूज़ हो सके, रखे रखे ही ऐसे ही पड़े रहे और बाद में इसे ऐसे ही निकाल दिए जाए। पुजारी भी, पंडिताइन भी ऐसी हो जिनके मंदिर में हर समय कोई आते जाते रहते हों और वह दूसरों को इनको जो मंदिर में भक्तजन आते हैं प्रसाद के रूप में उन्हें बांट सके या खुद भी पहन सके, तब उन्हें दीजिएगा। ये नहीं कि ऐसे ही पड़ा रहे, आप अपनी नंद को दे सकते हैं, यह बात ध्यान रखिए। सुहागिन महिलाओं को सुहाग की सामग्री दान देनी चाहिए। वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी।